कैसे हो प्यारे बच्चों? उम्मीद है आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली तीन दशमलव एक का दूसरा सवाल सॉल्व करेंगे। चैप्टर का नाम है चतुर्भुजों को समझना। पहला सवाल हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। अगर आपने वो सवाल नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप उस सवाल को भी देख सकते हैं। तो बच्चों, दूसरा सवाल है, समबहुभुज क्या है? एक समबहुभुज का नाम बताइए जिसमें तीन भुजाएँ हों। एक ऐसे समबहुभुज का नाम बताइए जिसमें चार भुजाएँ हों, और एक ऐसे समबहुभुज का नाम बताइए जिसमें छह भुजाएँ हों। यहाँ तक हमारा ये पूरा प्रश्न है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं समबहुभुज क्या है। देखो बच्चों, आप अच्छे से जानते हैं ये बहुभुज क्या होता है। क्या होता है बच्चों बहुभुज? ऐसी सरल बंद आकृति जो केवल और केवल भुजाओं से बनी होती है, बहुभुज कहलाती है। भुजाओं का मतलब क्या है बच्चों? रेखाखंड यानी सीधी लाइन। तो ऐसी सरल बंद आकृति जो केवल सीधी लाइन से बनी होती है बहुभुज कहलाती है, ठीक है। और सम का मतलब होता है समान यानी बराबर। तो ऐसा बहुभुज जिसके सभी कोण आपस में बराबर हों और इसके अलावा सभी भुजाएँ भी आपस में बराबर हों, क्या कहलाता है? समबहुभुज कहलाता है, ठीक है। यानी ऐसा बहुभुज जिसकी सभी भुजाएँ आपस में बराबर हों और सभी कोण आपस में बराबर हों, समबहुभुज होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो, हमें इन तीनों का एक एक उदाहरण देना है। हमें एक ऐसा समबहुभुज बताना है जिसमें तीन भुजाएँ हों। तो सबसे पहले तो बच्चों ये बताइए, तीन भुजाओं से बनने वाले बहुभुज को हम क्या कहते हैं? भाई त्रिभुज कहते हैं, ठीक है। अब हमें एक ऐसे त्रिभुज का उदाहरण देना है जो एक समबहुभुज हो, यानी जिसमें तीनों भुजाएँ आपस में बराबर हों और तीनों कोण भी आपस में बराबर हों। तो बच्चों ऐसे त्रिभुज का नाम है समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब हमें एक ऐसे बहुभुज का उदाहरण देना है जिसमें चार भुजाएँ हों। तो बच्चों चार भुजाओं से बनने वाले बहुभुज को हम क्या कहते हैं? चतुर्भुज कहते हैं, ठीक है। अब हमें एक ऐसे चतुर्भुज का उदाहरण देना है जो एक समबहुभुज हो। तो भाई ऐसा चतुर्भुज कौन सा है जिसमें चारों भुजाएँ आपस में बराबर हों और चारों कोण भी आपस में बराबर हों? तो बच्चों ऐसा चतुर्भुज है वर्ग, वर्ग, ठीक है। अब हमें एक ऐसे बहुभुज का उदाहरण देना है, ऐसे समबहुभुज का उदाहरण देना है जिसमें छह भुजाएँ हों। तो भाई छह भुजाओं से बनने वाले बहुभुज को हम कहते हैं षड्भुज, ठीक है। अब ऐसा बहुभुज जिसमें छह भुजाएँ हों, छह की छह आपस में बराबर हों और सभी कोण भी आपस में बराबर हों, तो इसको हम कहेंगे सम षड्भुज, सम षड्भुज, ठीक है। यहाँ पर हमारा ये प्रश्न कंप्लीट हो जाता है। एक उदाहरण हमने तीन भुजाओं वाले सम बहुभुज का दिया है जिसका नाम है समबाहु त्रिभुज। एक उदाहरण हमने चार भुजाओं वाले सम बहुभुज का दिया है, इसका नाम है वर्ग। और एक उदाहरण हमने छह भुजाओं वाले समबहुभुज का दिया है, इसका नाम है सम षड्भुज, ठीक है।